नमस्कार साथियों, स्वागत है आप सभी का online agriculture प्लेटफॉर्म पे। साथियों, एक सूचना लेकर आपके समक्ष प्रस्तुत हूं। हाल ही के अंदर एक सूचना के अनुसार एक भर्ती परीक्षा अभी हाल ही के अंदर उसके फॉर्म जो हैं वो रीओपन हुए हैं। फॉर्म के तहत अगर अपने देखने का प्रयास करें तो Punjab public service commission PPSC के द्वारा अभी veterinary officer के अंदर एक वैकेंसी हाल ही के अंदर जारी कर दी है और इसके आवेदन जो हैं वो आप ppsc.nic.in पर क्या है वेबसाइट पर जाकर अप्लाई कर सकते हैं। चलिए साथियों, जान लेते हैं थोड़ा सा इस भर्ती प्रक्रिया के बारे में। भर्ती प्रोसेस क्या रहने वाली है, सबसे पहले देख लीजिए। एज का जो क्राइटेरिया आपका रहेगा, एज का जो क्राइटेरिया रहेगा वो 18 से लेकर सैंतीस वर्ष तक का आपका एज है, यानी 18 आपकी मिनिमम है और अधिकतम आपकी जो आयु सीमा इसके अंदर निर्धारित की गई है वो है 37, यानी सैंतीस वर्ष तक की इसके अंदर आयु सीमा है। जैसा कि आपको दिखाई दे रहा है कि पंजाब पब्लिक सर्विस कमीशन के द्वारा अभी veterinary officer के अंदर जो कि आपकी agriculture डिपार्टमेंट के अंदर रखा गया है, यानी veterinary officer के तहत आप इसको अप्लाई कर सकते हैं, जो आपकी कुल 200 सीटें यहां पर क्या है निर्धारित करके दे रखा है, यानी पंजाब सरकार के द्वारा टोटल 200 सीटें आपकी, यानी कि पोस्ट जो हैं वो 200 पोस्ट हैं जो निर्धारित की गई हैं। और ये फॉर्म आपका रीओपन हुआ है साथियों, ठीक है, ये अपने को थोड़ा पता होना चाहिए ना, रीओपन हुआ है। चलिए अब थोड़ा सा तिथि के बारे में जानने का प्रयास कीजिए कि तिथि जो इसकी स्टार्ट हुई है अभी 11/6/2022 को इसका लेटेस्ट अपडेट आया है और अंतिम जो इसकी तिथि है साथियों फॉर्म अप्लाई की वो 27/6/2022 है, यानी आप अंतिम तारीख तक भर सकते हैं, 27/6 तक आप भर सकते हैं फॉर्म को। और साथ ही साथ जो इसकी पेमेंट आप करेंगे, ठीक है जी, चलान के माध्यम से, वो आपकी 4 जुलाई 2022 तक आप अंतिम तारीख तक इसकी पेमेंट जो है वो कर सकते हैं। थोड़ा सा और इसके बारे में देख लीजिए, यहाँ पर देखिए इसकी जो पोस्टें निर्धारित की गई है वो कुछ इस क्रम के अंदर है साथियों। जैसे कि इसके अंदर जनरल की जो अपने को पोस्टें दिखाई देंगी या जनरल कैटेगरी की हैं वो एक सौ सैंतीस यहाँ पर पोस्टें दिखाई देंगी, जिसके अंदर आप भी अप्लाई कर सकते हैं, राजस्थान स्टेट के या अन्य किसी भी स्टेट के इसके अंदर फॉर्म अप्लाई कर सकते हैं, ठीक है जी। चलिए अब थोड़ा सा यह जानने का प्रयास कीजिए कि इसमें योग्यता क्या रखेगी या क्वालिफिकेशंस क्या है। क्वालिफिकेशंस को अगर अपने देखें तो सबसे पहले इसके अंदर योग्यता के क्रम में दिया हुआ है बैचलर डिग्री वेटनरी साइंस के अंदर या एनिमल हस्बेंड्री में, ठीक है जी। यहां पर अपने को दे रखा है बैचलर डिग्री, बैचलर डिग्री कोई भी होनी चाहिए अपने पास, ठीक है जी, एनिमल हस्बेंड्री के अंदर या वेटनरी साइंस में, है ना, वेटनरी साइंस के अंदर हो या एनिमल हस्बेंड्री के अंदर हो।
एनिमल हस्बेंड्री में, ठीक है जी। ये अपनी क्या इसके अंदर योग्यता निर्धारित की गई है पंजाब सरकार के द्वारा, ठीक है जी। तो आप इसकी तैयारी स्टार्ट कर सकते हैं, प्रिपरेशन। जैसा कि आपको पता है veterinary officer की है, एनिमल हस्बेंड्री योग्यता दी गई है, तो सब्जेक्ट भी आपका वही आएगा आपकी डिग्री के अकॉर्डिंग, ठीक है जी। आयु सीमा मैंने बता दी है, 18 से 37 वर्ष इसकी अंतिम आयु सीमा निर्धारित की गई है। 18 से 37 वर्ष का कैंडिडेट अप्लाई कर सकता है और 27 तारीख इसकी लास्ट है, तो आवेदन करने के लिए आपके पास समय भी काफी पड़ा है, तो आप आज से ही इसका आवेदन जो है वो पंजाब पीपीएससी साइट पर जाकर क्या है कर सकते हैं। चलिए, और इसके अंदर थोड़ा सा अपने को ये भी ध्यान में रखना है कि ये जो आपकी वैकेंसी है वो veterinary officer की वैकेंसी है साथियों, ठीक है ना। पंजाब पब्लिक सर्विस कमीशन के द्वारा इसको जारी किया गया है, ठीक है जी। तो ज्यादा समय नहीं लग पाएगा, यानी एग्जामिनेशंस भी आपके ज्यादा से ज्यादा टाइम में करवाने का प्रयास करेंगे, तो आपके लिए ये गोल्डन अपॉर्चुनिटी है, अच्छा अवसर है, ठीक है जी। इस अवसर को आप अच्छे से अचीव कर सकते हैं, टारगेट को अचीव कर सकते हैं, ठीक है जी। चलिए, तो ये मैंने संपूर्ण जानकारी आपको बता दी गई है, योग्यता आपको बता दी है, सीटें इसके अंदर 200 निर्धारित की गई है, ठीक है। पंजाब राज्य की ये वैकेंसी है, अपने भी अप्लाई कर सकते हैं, जनरल कैटेगरी के अंदर अपने वहां पर आएंगे। और इसके अंदर जो फीस अपनी रखी गई है, फॉर्म फीस जो रखी गई है वो जनरल के लिए पंद्रह सौ रुपये फॉर्म फीस है, पांच सौ रुपये का चलान होगा और हजार रुपये आपकी एग्जामिनेशन फीस होगी। और अदर जो कैटेगरी है एसटी और एससी वाले कैंडिडेट है उनकी पांच सौ रुपये इसके अंदर मात्र फीस रखी गई है, ठीक है ना। तो ये भी थोड़ा सा अपने को ध्यान में रखना है कि फॉर्म एप्लीकेशन फीस कितनी है। तो फॉर्म का आवेदन करने की फीस अपनी जो जनरल कैटेगरी के अंदर आएगी, ठीक है ना, अदर स्टेट वालों की, वो पंद्रह सौ रुपये इसके अंदर इसकी फीस रखी गई है आवेदन जो इसका शुल्क है साथियों। और एसटी और एससी कैटेगरी का जो आवेदन शुल्क है वो पांच सौ रुपये निर्धारित इसके अंदर किया गया है, ठीक है जी। तो संपूर्ण जानकारी आपको अच्छे से पता चल गई है, तो जल्द से जल्द आप इसकी साइट पर जाकर आवेदन कर सकते हैं और अपने भविष्य को सुनहरा अवसर प्रदान कर सकते हैं। आपके भविष्य की हम कामना करते हैं, उज्जवल भविष्य की। साथियों धन्यवाद, अलविदा।